This bulletin is sponsored by Kautilya Academy, Rewa.
इस समय देश भर में मामा के buldoser की दहशत अपराधियों में समाई हुई है। पूरे देश में इस समय केवल buldoser की ही चर्चा है, लेकिन इस सब के बीच जालसाज कौस्तुभ जैसे करोड़ों का गबन करने के बाद भी खुले घूम रहे हैं। जालसाज कौस्तुभ की गिरफ्तारी के लिए न्यायालय के द्वारा पुलिस को तीन सप्ताह का समय दिया गया, लेकिन पुलिस के हाथ आने को कुछ समय बाद ही वो थाने से निकल गया। हम आपको बताना चाहेंगे कि जालसाज कौस्तुभ REWA के अलावा इंदौर, देवास, शहडोल, नीमच सहित पांच जिलों की पुलिस उसकी तलाश कर रही है। इन्हीं में से एक पीड़ित संदीप मिश्रा के द्वारा थाने में कौस्तुभ के खिलाफ दर्ज कराई गई रिपोर्ट थी, जिसमें 30 लाख रुपयों की ठगी की बात कही गई है। फरियादी का कहना है कि उसमें पेटी कॉन्ट्रैक्ट में मोबाइल टावर लगाने के लिए काम लिया था। काम करने के बाद आरोपी के द्वारा पैसे नहीं दिए गए और जब चेक दिया गया तो वो भी बाउंस हो गया। इस तरह से सभी जिलों में दर्जनों लोग कौस्तुभ के ठगी का शिकार हो चुके हैं। फरियादी का आरोप है कि एसटीएफ के एक अधिकारी और कुछ नेताओं की सरपरस्ती में पुलिस उसे गिरफ्तार करने में आनाकानी करती है। वहीं इस मामले को लेकर फिर पुलिस अधीक्षक कार्यालय में फरियादी के द्वारा आरोपी की गिरफ्तारी को लेकर फरियाद की गई है। आपको बता दें कि ऐसे आरोपियों के खिलाफ भी मध्य प्रदेश के मुखिया शिवराज सिंह चौहान अभी तक एक्टिव मोड पर दिखाई दे रहे हैं। वहीं अब देखना यह होगा कि आरोपी तक कब तक मामा का buldoser पहुंचेगा या फिर जिस तरह से आरोपी के ऊपर एसटीएफ के अधिकारी एवं नेताओं की सरपरस्ती के आरोप फरियादी के द्वारा लगाया जा रहा है, तो क्या buldoser की गति धीमी हो जाएगी, ये तो आने वाला समय ही बता पाएगा।